हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे तिल गुड़ की ऐसी मिठाई जिसके लिए ना आपको कोई चाशनी बनाने की ज़रूरत है और ये बहुत ही थोड़े से घी में आसानी से बन जाता है। तो इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले गैस पे एक पैन को गर्म होने के लिए रख देंगे।
उसमें एक
एक कप सफ़ेद तिल जो वजन में 150 ग्राम है डाल देंगे। अब तिल को लो मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए सुनहरा होने तक भून लेंगे। तिल को भूनते समय लगातार चलाते रहें क्योंकि तिल बहुत जल्दी जल जाते हैं। आप देख सकते हैं तिल का कलर अब चेंज हो गया है और तिल चटकने लगे हैं। थोड़े से तिल को हाथ में लेके दबाएंगे तो वो इस तरह से मसल जाएंगे। बस इससे ज़्यादा तिल को ना भूनें। तिल को एक बॉल में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। और इसी पैन में आधी कप मूंगफली को भून लेंगे। मूंगफली को भी लगातार चलाते हुए लो मीडियम फ्लेम पे सुनहरा होने तक भून लेंगे। आप देख सकते हैं मूंगफली का कलर अब चेंज हो गया है। हमारे मूंगफली भुन चुके हैं। बस गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको भी एक बॉल में निकाल लेंगे। जो हमने तिल भून कर रखा था उसमें से टू टेबल स्पून तिल किसी बॉल में निकाल लेंगे और उसको अलग रख देंगे। उसका यूज़ हम बाद में करेंगे। अब एक ग्राइंडिंग जार लेंगे, उसमें तिल और मूंगफली को डाल देंगे। मैंने यहाँ पे मूंगफली का छिलका निकाल दिया है और दरदरा पीस लेंगे। मिक्सी को एक बार में लगातार ना चलाएं, रुक रुक कर चलाएं। हमें कुछ इस तरीके का दरदरा पाउडर बनाना है। अब वापस से एक पैन को गर्म होने के लिए रख देंगे। उसमें वन टेबल स्पून घी डाल देंगे। घी जब पिघल जाएगा तो उसमें थ्री फोर्थ कप गुड़ डाल देंगे। यदि आप थोड़ा ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो गुड़ की मात्रा बढ़ा सकते हैं। अब गुड़ में वन से टू टेबल स्पून पानी डाल देंगे और गुड़ को मेल्ट होने के लिए छोड़ देंगे। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि गुड़ हमारा धीरे धीरे मेल्ट हो गया है। जब गुड़ अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाएगा उसके बाद तीन से चार मिनट के लिए और पका लेंगे। आप देख सकते हैं गुड़ का कलर पहले से चेंज हो गया है। बस अब इसमें वन टीस्पून दरदरी कुटी हुई हरी इलायची डाल देंगे। इसकी जगह आप इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। साथ में जो हमने तिल और मूंगफली को ग्राइंड किया था उसको भी डाल देंगे। पूरा मिक्सचर एक बार में ना डालें, थोड़ा थोड़ा डालें और चलाते रहें। सारी सामग्री को गुड़ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे।
अब एक प्लेट लेंगे और उसको घी से ग्रीस कर देंगे और मिठाई वाले पूरे मिक्सचर को प्लेट में डाल देंगे। हाथ में थोड़ा सा घी लगा लें और पूरे मिक्सचर को थाली में अच्छे से फैला दें। मैंने यहाँ पे स्क्वायर शेप दिया है, आप चाहें तो अपने मनपसंद की कोई भी शेप दे सकते हैं। अब जो हमने तिल बचाया था, थोड़ा सा तिल इसके ऊपर डाल देंगे और हाथ की मदद से थोड़ा सा तिल को दबा देंगे। मैं यहाँ पे थोड़े से पिस्ता के कतरन भी डाल रही हूँ, जो बिल्कुल ऑप्शनल है। इसको भी हाथ से अच्छी तरह से दबा देंगे। ये मिठाई बहुत जल्दी सेट हो जाती है, इसलिए जब ये गर्म रहे तभी इसमें कट लगा दें। मैंने यहाँ पे स्क्वायर शेप में काटा है, आप अपने मनपसंद की कोई भी शेप काट सकते हैं और एक घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। एक घंटे हो चुके हैं, मैं आपको एक मिठाई निकाल के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना आसानी से निकल गया। मैं आपको एक और निकाल कर दिखाती हूँ। तो लग रहा है ना ये लाजवाब, और खाने में भी ये काफ़ी स्वादिष्ट है। एक मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। तो सर्दियों में आप भी इस हेल्दी से मिठाई को बनाएं और इन्जॉय करें। Please like, share, subscribe my channel. Thank you.